मन कर रहा है कि अब दौड़ छोड़ दे आ हम भी उस युवा के तरह हम भी अपना फांसी लगा के जान दे दे सर। अब क्या करें, सरकार पर से भरोसा सर उठ गया है तो। तीन साल से बहाली नहीं आ रहा है। समीर भैया उतना कह रहे हैं कि दौड़ो दौड़ो, लेकिन मन कर रहा है कि अब छोड़ दे। घर का दबाव आएगो ग्राउंड का दबाव आएगो नहीं आ रहा है बहाली। मन कर रहा है सर कि अब हम भी कुछ गलत कदम उठाएँ।
हमारे घर की स्थिति तो बहुत ही दयनीय है क्योंकि हमारे पिताजी हैं नहीं। हमारे एक बड़े भैया हैं अभिषेक सिंह, वही घर चलाते हैं। हमारा भी मतलब दो तीन साल से यहाँ पे दौड़ रहे हैं, कोई भर्ती उर्ती आ नहीं रहा है। बार बार घर से यही दबाव आ रहा है कब तुम कहीं जाओ भाई, क्योंकि मिडिल क्लास के लड़के हैं हम और हमारे पिताजी तो हैं नहीं। तो फिर तो आप समझ सकते हैं कि हमारी क्या स्थिति होगी।
चुनाव हो जा रहा है कोरोना में लेकिन बहाली नहीं आ रहा है। हम लोग को बहुत प्रॉब्लम।
देखिए, ये बात है कि जो चुनाव है हमेशा सौ समय पे हो जाता है और जब चुनाव आता है तब कोरोना भाग जाता है, लेकिन जैसे ही बहाली की बात आती है तब नेताओं के द्वारा ये दलील दे दी जाती है कि कोरोना के वजह से बहाली नहीं हो पा रही है। पिताजी क्या करते हैं आपके?
हमारे पिताजी मतलब गाँव में वर्कर हैं मतलब खेती बाड़ी करते हैं, किसान हैं।
मतलब किसान हैं।
हम यहाँ पे तैयारी करने आते हैं, लेकिन तीन साल से बहाली नहीं आ रहा है। मन कर रहा है कि अब छोड़ दे। पिताजी घर से दबाव डाल रहे हैं कि अब जाओ अब जाओ। मान लीजिए कि सर उतना हम लोग दौड़ के अपना हड्डी हड्डी तक गला लिए हैं लोग, और तभी भी बहाली नहीं आ रहा है। एगो ट्रैक का तो दुर्दशा देखबे करते हैं।
घर वालों का दबाव है आपके ऊपर?
बहुत दबाव है सर।
क्या बोल रहा है लोग?
गरियाता है लोग सुबह शाम।
सुबह शाम। क्या कहता है लोग?
दिन भर पड़े रहता है घर पे कुछ काम धंधा नहीं नौकरी पे जा नहीं रह रहा है।
हाँ।
पापा का उम्र भी हो चुका है अब।
हम्म। बहाली नहीं आ रहा है।
बाहर जा बाहर चल जाओ बेंगलोर दिल्ली से तक कहता है लोग जाओ कमाओ नौकरी नहीं लग रहा है तो।
हमारे देश में आपको हर जगह मजाक देखने को मिल जाता है और जो सबसे बड़ा मजाक और जुमला है वो ये है कि जो भारत देश है वो युवाओं का देश है। अब आप खुद सोचिए कि किस प्रकार से यु, ये युवाओं का देश है। अभी दो या तीन दिन पहले आपने एक अखबार में कटिंग पढ़ा होगा कि एक आर्मी की तैयारी करने वाले बच्चे ने फांसी लगा ली और उसने अपने पिता को एक पत्र लिखा था, उसमें लिखा था कि मुझे माफ़ कर देना पिताजी, मैं नौकरी हासिल नहीं कर पाया, अगले जन्म में मैं ज़रूर फौजी बनूंगा। अब इस बात से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस युवाओं के देश में किस प्रकार से युवाओं के साथ ही छल किया जा रहा है। मैं तो कहता हूं कि ये युवाओं का देश नहीं है बल्कि नेताओं का देश है, क्योंकि नेता जो हैं उनका चुनाव ससमय हो जाता है लेकिन युवाओं की बहाली समय पे नहीं आती है। जो भी युवा हैं वो अधिकतर जो आर्मी में जाने वाले युवा होते हैं वो मध्यम वर्गीय परिवार के होते हैं, कोई भी उस बड़े लेवल का जो होता है उस परिवार से नहीं आता है। अभी जो हमारे साथ लड़के बैठे हुए हैं इसमें से अधिकतर बच्चे मध्यम वर्गीय परिवार के ही हैं और इनकी बहाली बहुत दिनों से रुकी हुई है। दो साल से तीन साल से बच्चे तैयारी कर रहे हैं, कोई कोई बच्चे पाँच साल से कर रहे हैं और तैयारी करते करते उनका उम्र निकल गया लेकिन बहाली नहीं आई। एक चीज़ बताइए, कितना दिन से बहाली नहीं आया है?
लगभग दो ढाई साल हो गए।
ढाई साल हो गया।
रिटर्न जो पेपर है मतलब फ़िज़िकल हुआ था उसका अभी तक रिटर्न रुका हुआ है।
हम्म
उसके लिए भी अभी कोई अपडेट नहीं है।
हम्म।
पिताजी क्या करते हैं आपके?
हमारे पिताजी मतलब गाँव में वर्कर हैं मतलब खेती बाड़ी करते हैं, किसान हैं।
मतलब किसान हैं।
हम यहाँ पे तैयारी करने आते हैं, लेकिन तीन साल से बहाली नहीं आ रहा है। मन कर रहा है कि अब छोड़ दे। पिताजी घर से दबाव डाल रहे हैं कि अब जाओ अब जाओ। मान लीजिए कि सर उतना हम लोग दौड़ के अपना हड्डी हड्डी तक गला लिए हैं लोग, और तभी भी बहाली नहीं आ रहा है। एगो ट्रैक का तो दुर्दशा देखबे करते हैं कैसा हो गया है। मन कर रहा है कि अब दौड़ छोड़ दे आ हम भी उस युवा के तरह हम भी अपना फांसी लगा के जान दे दे सर। अब क्या करें, सरकार पर से भरोसा सर उठ गया है। तो तीन साल से बहाली नहीं आ रहा है। समीर भैया उतना कह रहे हैं कि दौड़ो दौड़ो, लेकिन मन कर रहा है कि अब छोड़ दे। घर का दबाव एगो ग्राउंड का दबाव एगो नहीं आ रहा है बहाली। मन कर रहा है सर कि अब हम भी कुछ गलत कदम उठाएँ।
नहीं नहीं नहीं।
सरकार से अपील है कि
क्या नाम है आपका?
नीरज कुमार सिंह।
कितना दिन से तैयारी करते हैं आप?
तीन साल से हम तैयारी कर रहे हैं।
तीन साल से। बहाली कितना दिन से नहीं आया है?
अढ़ाई तीन साल से बहाली आ ही नहीं रहा है। हम लोग बोल रहे कोरोना की वजह से नहीं आ रहा है आर्मी का बहाली। चुनाव हो जा रहा है कोरोना में, लेकिन बहाली नहीं आ रहा है। हम लोग को बहुत प्रॉब्लम।
देखिए ये बात है कि जो चुनाव है हमेशा सौ समय पे हो जाता है और जब चुनाव आता है तब कोरोना भाग जाता है, लेकिन जैसे ही बहाली की बात आती है तब नेताओं के द्वारा ये दलील दे दी जाती है कि कोरोना के वजह से बहाली नहीं हो पा रही है। घर वालों का दबाव है आपके ऊपर?
बहुत दबाव है सर।
क्या बोल रहा है लोग?
गरियाता है लोग सुबह शाम।
सुबह शाम क्या कहता है लोग?
दिन भर पड़े रहता है घर पे कुछ काम धंधा नहीं नौकरी पे जा नहीं रह रहा है।
हाँ।
पापा का उम्र भी हो चुका है अब।
हम्म। बहाली नहीं आ रहा है।
बाहर जा बाहर चल जाओ बेंगलोर दिल्ली से तक कहता है लोग जाओ कमाओ नौकरी नहीं लग रहा है तो।
हम्म।
बहुत दिक्कत है सर।
आपके घर की क्या स्थिति है?
हमारे घर की स्थिति तो बहुत ही दयनीय है, क्योंकि हमारे पिताजी हैं नहीं। हमारे एक बड़े भैया हैं, अभिषेक सिंह, वही घर चलाते हैं। हमारा भी मतलब दो तीन साल से यहाँ पे दौड़ रहे हैं, कोई भर्ती उर्ती आ नहीं रहा है। बार बार घर से यही दबाव आ रहा है कब तुम कहीं जाओ भाई, क्योंकि मिडिल क्लास के लड़के हैं हम और हमारे पिताजी तो हैं नहीं।
हम्म।
तो फिर तो आप समझ सकते हैं कि हमारी क्या स्थिति होगी।
अब आप समझिए इस बात से कि जो भी बच्चे आर्मी की तैयारी करते हैं दो स्थितियों में ही करते हैं, या तो उनको फौजी बनने का जुनून होता है या दूसरा उनका जो बैकग्राउंड होता है, उनकी जो पारिवारिक स्थिति होती है इतनी अच्छी नहीं होती है कि वो किसी बड़े कॉलेज में जाके और जो डिग्रियां हैं, जो टेक्निकल डिग्रियां हैं वो ले पाएँ, और इन्हीं बच्चों के साथ छल कर दिया जाता है और उनकी बहाली को रोक दी जाती है। आपका क्या मामला है? कितना दिन से तैयारी कर रहे हैं आप?
हम एक साल से अभी दौड़ रहे हैं और आर्मी के अभी तैयारी कर रहे हैं।
अच्छा। हाँ।
लेकिन अभी दो तीन साल से वैकेंसी नहीं आ रहा है।
अच्छा।
इसी की वजह से अभी हम भी यहीं पे हैं।
अब देखिए यहाँ पे बहुत सारे बच्चे हैं, सबको सुनाना बहुत मुश्किल है, लेकिन आपको इस बात से अंदाज़ा लग गया होगा कि इन लोगों की जो असली समस्या है वो क्या है। गरीब बच्चे हैं, सारे मध्यम वर्गीय परिवार के बच्चे होते हैं जो आर्मी में जाते हैं। अगर नेताओं के बच्चे आर्मी में जा रहे होते तो शायद ये भी बहाली ससमय हो जाती। और एक सबसे बड़ा सवाल ये है कि जब ये युवाओं का देश है तो युवाओं को सुविधा क्यों नहीं मिलती है? उनको ट्रेन की जो टिकट है वो मुफ्त क्यों नहीं की जाती है? बच्चे जो हैं अपने पैसे से फॉर्म भरते हैं और जब परीक्षा देने जाते हैं तब भी टिकट कटा के तब जाते हैं। और जो नेताजी होते हैं उनको सारी सुविधाएं मिलती हैं, उनको उनको फ़ोन का खर्च दिया जाता है, ट्रेन का पास दिया जाता है और कहा जाता है कि ये युवाओं का देश है। अब आप सोचिए कि ये युवाओं का देश है कि ये नेताओं का देश है। अगर ये युवाओं का देश होता तो युवाओं के विषय में सोचा जाता, उनकी बहाली को ससमय कराई जाती, उनको नौकरियां दी जाती। लेकिन यहाँ पे दो सालों से नौकरी के नाम पे कुछ नहीं दिया गया है। कुछ का फिजिकल एग्जाम हो, फिजिकल निकल चुका है तो रिटर्न अभी तक नहीं हुआ। साल भर से ज़्यादा हो गया ना सर? साल भर से ज़्यादा हो गया, साल भर हो गया, डेढ़ साल हो गया और रिटर्न का परीक्षा नहीं हुआ अभी तक,
साल भर हो गया साल भर हो गया। जी नहीं फिज फिजिकल हो चुका है मेडिकल हो चुका है लेकिन उसमें रिटर्न नहीं हो चुका है।
हम्म रिटर्न नहीं हुआ है।
नहीं ऐसा कोई कोई ऐसा बच्चा है उसमें उसका एज लेप्स हो गया होगा। ये भी है। और फिर से अगर रिटर्न नहीं हुआ है और रिटर्न भी हो रहा है तो फिर से री मेडिकल लिया जाएगा।
हम्म
इतना तो बच्चा को प्रॉब्लम होगा।
आ दस बार रिटर्न का डेट आया, दस बार रिटर्न का डेट आया, आप बदलते रह रहा है, लेकिन रिटर्न का भी डेट नहीं है। मान लीजिए जब तक रिटर्न का डेट आएगा उसका क्लियर करेगा तब तक ना हम लोग का बहाली होगा। तो अभी हमको लगता है कि दो साल खींच के ले जाएगा, और दो साल में देखिएगा सबका एज पार हो जाएगा।
हम लोग का खुद एज लैप्स हो चुका है।
आ एज पार हो जाएगा तो जिसको सर शुरू से पाँच साल से छः साल से परिवार के तैयारी कर रहा है उसका तो सपना टूट जाएगा। तो वो तो सर गलते कदम ना उठाएगा, कभी भी उठाएगा। तो जो पाँच साल से तैयारी कर रहा है नहीं आ रहा है तो सर ये सब सर बात।
अब समझिए, दो सालों से बहाली नहीं आई, उसमें बहुत सारे बच्चों का एज ही लैप्स कर गया। अब उनके सपनों का क्या होगा जो बच्चे पाँच साल से दौड़ रहे थे और अंत समय में बहाली को रोक दी गई, किसी का फिजिकल एग्जाम ले लिया गया, मेडिकल ले लिया गया और रिटर्न ही नहीं हुआ और डेढ़ सालों से लटका दिया गया। उन बच्चों का एज भी ख़त्म होते जा रहा है। अब इसका जिम्मेदार कौन है आप भली भांति जानते हैं। ये आवाज़ कितने लोगों तक पहुंचती है हम देखेंगे। मैं हूँ ऋषभ, छपरा अपडेट के लिए राजेंद्र स्टेडियम में हूँ मैं। बाकी और भी यहाँ की समस्याओं को दिखाऊंगा। कैमरे के पीछे दीपांशु है। बहुत बहुत धन्यवाद।